हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग। आज की क्लास में हम पढ़ने वाले हैं क्लास ट्वेल्थ इंग्लिश का Flamingo बुक से poem number four a thing of beauty. इसके पोएट है जॉन कीट्स, ठीक है। ये poem Endymion a poetic romance, ये एक बड़ा सा पोएम था, उसमें से एक छोटा सा एक्सर्प्ट निकाल के यहाँ पे दिया गया है, ठीक है। इस पोएम में होता क्या है कि जो पोएट होते हैं वो इमेजिन करते हैं सिंथिया को। सिंथिया कौन होती है? द मून गॉडेस, ठीक है। और इनके ब्यूटी से वो इतना प्रभावित हो जाते हैं कि वो उन्हें ढूँढने के लिए निकल जाते हैं, ठीक है। द इंचेंटेड यूथ, मतलब जो पोएट है वो resolve to seek her out, वो उसे ढूँढने के लिए निकल जाते हैं और वो जंगल जंगल भटकते हैं, ठीक है। और उसी के दौरान उनका जो एक्सपीरियंस होता है उस एक्सपीरियंस को एक पोएम में वो एक्सप्रेस करते हैं। तो चलिए इस पोएम को पढ़ के देखते हैं क्या लिखा हुआ है। इस पोएम में हम लोग इसका explanation plus poetic devices plus important question answer जो बन सकता है वो पूरा चीज़ देखेंगे। तो एंड तक देखिएगा, आपको हर चीज़ क्लियर हो जाएगा, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। A thing of beauty is a joy forever, its loveliness increases, it will never pass into nothingness, but will keep a bower quiet for us and a sleep full of sweet dreams and health and quiet breathing. तो पोएट बोलते हैं कि अ थिंग ऑफ ब्यूटी, कोई भी ब्यूटीफुल चीज़ ये हमेशा एक खुशी का स्रोत होता है, ठीक है, हमेशा के लिए ये खुशी देता रहेगा। इट्स लवलीनेस इंक्रीजेस, और उसका खूबसूरती जो है, ब्यूटी है, वो हमेशा वक्त के साथ साथ बढ़ता रहेगा। It will never pass into nothingness, never pass into nothingness मतलब उसका खूबसूरती कभी भी एंड नहीं होगा, कभी भी जीरो नहीं होगा, बल्कि क्या होगा, वो वक्त के साथ साथ इंक्रीज होगा, ठीक है। But will keep a bower quiet for us, यहाँ पे अ थिंग ऑफ ब्यूटी, एक ब्यूटीफुल चीज़ को कंपेयर कर दिया गया है एक बावर से। बावर क्या होता है? A shady place under the tree, पेड़ के नीचे जो छाया होता है उसको बावर बोलते हैं। तो ब्यूटीफुल चीज़ भी एक बावर की तरह ही होता है जहाँ पे क्वाइट हमें रिलैक्स मिलता है, शांत जगह होता है वो, ठीक है। और साथ ही साथ बावर हमें क्या क्या चीज़ प्रोवाइड करता है देखिए, and a sleep full of sweet dreams, एक बावर के नीचे हम लोग एक अच्छा सा नींद ले सकते हैं और उस नींद में अच्छे अच्छे सपने देख सकते हैं, साउंड स्लीप होगा वो, ठीक है। और जब साउंड स्लीप होगा तो हम लोग का जो ट्रबल्ड माइंड है उसको रिलैक्स मिलेगा और यहाँ पे हमारा हेल्थ भी प्रमोट होगा and quiet breathing, fresh oxygen का वजह से हम लोग का हेल्थ यहाँ पे प्रमोट होगा। समझे इतना लाइन? तो यहाँ पे आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछते हैं कि how a thing of beauty remains a joy forever, कोई भी एक ब्यूटीफुल चीज़ हमेशा के लिए खुशी का सोर्स कैसे है? तो आपको लिखना होगा क्योंकि इसका ब्यूटी कभी डिक्रीज नहीं होता है टाइम के साथ साथ, बल्कि इसका ब्यूटी इंक्रीज होता है, ठीक है। It will never pass into nothingness, कभी जीरो नहीं होगा इसका ब्यूटी, इसीलिए ये हमेशा के लिए जॉय फॉर एवर है, समझे। और भी बहुत सारा टाइप का क्वेश्चन बनेगा यहाँ से, देख लेंगे, अभी हम आपको दे देंगे, ठीक है। अभी आप सिर्फ समझते चलिए। यहाँ पे ब्यूटीफुल थिंग को कंपेयर किया गया है एक बावर से। बावर में क्या क्या एडवांटेजेस है, ये रहा। ट्रबल्ड माइंड को रिलैक्सेशन देता है, अ स्लीप प्रोवाइड करता है, full of sweet dreams, health promote करता है, क्वाइट ब्रीदिंग देता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
तो चूंकि एक ब्यूटीफुल चीज़ का इतना सारा एडवांटेजेस है, therefore on every morrow, morrow मतलब द फॉलोइंग डे, हर अगले दिन हम क्या करते हैं, are we wreathing a flowery band to bind us to the earth. तो हम लोग हर सुबह क्या करते हैं, रीदिंग, रीदिंग मतलब बुनना, हर सुबह बनाते हैं एनसर्कल या फिर सराउंड, ठीक है। हर सुबह क्या बनाते हैं, एक फ्लावरी बैंड बनाते हैं। यहाँ पे भी फ्लावरी बैंड का मतलब क्या है, अ ब्यूटीफुल थिंग, यहाँ पे भी कंपैरिजन किया गया है, ठीक है। तो हर सुबह हम एक ब्यूटीफुल थिंग का तलाश में होते हैं ताकि हम लोग उस ब्यूटीफुल थिंग के जरिए हमें मोटिवेशन मिले कि हम लोग bind us to the earth, हम इस अर्थ से जुड़े रहे। अर्थ से जुड़े रहे मतलब इस अर्थ पे अपना लाइफ को कंटिन्यू करें। नहीं तो इस अर्थ पे क्या क्या है देखिए, in spite of despondence, of the inhuman dearth of noble natures, of the gloomy days, of all the unhealthy and over darkened ways made for our searching, yes, in spite of all, some shape of beauty moves away the pall. तो बोला जा रहा है अर्थ में क्या क्या है, डिस्पोंडेंस है, होपलेसनेस है, डिप्रेशन है, इनह्यूमन, इनह्यूमन मतलब क्रूअल, दर्थ मतलब लैक, बहुत ही बेकार सा कमी है, ऑफ नोबल नेचर्स, अच्छे इंसान तो इस पृथ्वी पे बचे ही नहीं है, ठीक है। Of the gloomy days, gloomy days मतलब sad days, of all the unhealthy and over darkened ways made for our searching. हम लोग अपना एम को परसू करने के लिए, अपना सेल्फिश इंटरेस्ट को फुलफिल करने के लिए काफ़ी अनहेल्दी और एविल वेज अपनाते हैं। तो इतना सारा पाप या फिर बेकार चीज़ें अर्थ पे हो रही है, ठीक है। इन सब पापों के बावजूद भी हम लोग हर सुबह उठते हैं और एक फ्लावरी बैंड मतलब एक ब्यूटीफुल थिंग का तलाश में होते हैं जिससे कि हमें अर्थ पे जिंदा रहने का क्या मिले, मोटिवेशन मिले। समझे इस बात का गहराई? चलिए, yes in spite of all, हाँ इन सब के बावजूद भी, ठीक है। यहाँ पे स्पाइट ऑफ डिस्पोंडेंस लिखा हुआ था, मतलब इन स्पाइट ऑफ डिस्पोंडेंस, ठीक है। तो इन सब के बावजूद भी कोई ना कोई अगर ब्यूटीफुल थिंग अगर हमारे नज़र में आता है तो क्या होता है, moves away the pall, pall मतलब कोई पर्दा, फ्रॉम आवर डार्क स्पिरिट, हमारे काले आत्मा के ऊपर से वो जो अंधेरा है वो हटा देता है। कौन हटा देता है? अ ब्यूटीफुल थिंग। समझे कि नहीं समझे? चलिए अब ब्यूटीफुल थिंग्स का कुछ एग्जाम्पल दिया गया है। कौन से कौन से ब्यूटीफुल थिंग्स है? सच द सन, सन हो गया, हो गया एक ब्यूटीफुल थिंग, द मून हो गया, ट्रीज हो गया, ट्रीज भले ही ओल्ड हो या फिर यंग हो, दोनों ही टाइप के ट्रीज क्या करते हैं, sprouting a shady boon. Sprouting मतलब देते हैं, बून मतलब ब्लेसिंग, छाया के रूप में, छाया के रूप में अपना आशीर्वाद देते हैं, ठीक है। तो सन, मून, ट्री ये हो गए beautiful things for simple sheep. ये जो छाया देते हैं, सिंपल शिप मतलब कॉमन बींग्स, ठीक है, हर आम इंसान के लिए वो छाया प्रोवाइड करता है। तो ट्री भी हो गया ब्यूटीफुल थिंग। और आगे देखिए, सच आर डेफोडिल्स, डेफोडिल्स जो फ्लावर होते हैं वो भी एक ब्यूटीफुल थिंग है। With the green world they live in, और डेफोडिल्स के आसपास जितना भी ग्रीनरी है उनके साथ वो सब क्या है, एक ब्यूटीफुल थिंग है। एंड क्लियर रील्स, रील्स क्या होता है, अ स्मॉल स्ट्रीम्स, ठीक है, जो छोटी छोटी नदियाँ होती है, that for themselves a cooling covert make against the hot season. छोटी छोटी जो नदियाँ होती है वो हॉट सीजन के टाइम में क्या प्रोवाइड करती है, a cooling covert, covert means hidden, एक ठंडा सा प्लेस प्रोवाइड करती है। तो ये क्लियर रील्स जो है ये भी क्या है, अ थिंग ऑफ ब्यूटी है।
और इसके साथ साथ the mid forest brake rich with the sprinkling of fair musk blooms, यहाँ पे क्वेश्चन बनता है इसके ऊपर, ठीक है। जो मिड फॉरेस्ट ब्रेक, ब्रेक मतलब टू स्लो डाउन, मतलब जो जंगल के बीच में कहीं एक एम्प्टी स्पेस आ जाता है, वहाँ पे पेड़ नहीं होते लेकिन वहाँ पे छाया होता है, ठीक है, ऊपर कैनोपी का। तो वो जो मिड फॉरेस्ट में जो स्पेस होता है वहाँ पे क्या आता है, rich with a sprinkling of fair musk rose blooms. वहाँ पे जो गुलाब के फूल होते हैं, खिले होते हैं, वो गुलाब का फूल अपना जो सुगंध है वो हवा में बिखेरे होता है, इसलिए वहाँ का जो एयर है वो क्या होता है, रिच हो जाता है, ठीक है, उससे भरपूर रहता है। तो ये भी क्या है, a thing of beauty है। तो यहाँ पे जो ब्रेक वर्ड है, ब्रेक वर्ड का एक और मीनिंग यहाँ पे दिया गया है, ये रहा a thick mass of ferns. Ferns क्या होता है, आप ये इमेज में देख पा रहे हैं, इसको फर्न्स बोलते हैं। तो देखिए मान लीजिए ये कोई फॉरेस्ट है, यहाँ पे कई सारे ट्रीज़ है और इन कई सारे ट्रीज़ के बीच में जो एम्प्टी स्पेस है, मान लीजिए ये कोई एम्प्टी स्पेस है, तो इस स्पेस में क्या है, फर्न्स ग्रो किए हुए हैं और इस फर्न्स ग्रो किए हुए हैं और यहाँ पे जो मस्क रोज़ जो है वो अपना स्मेल बिखरा बिखेरा हुआ है यहाँ के एयर में, इसलिए यहाँ का एयर क्या है, रिच है with the smell of musk rose blooms, ठीक है। और साथ साथ बीच में जो ब्रेक है, मतलब जो एम्प्टी स्पेस है, वहाँ पे फर्न्स उगे हुए हैं। तो ये बात यहाँ पे बोला गया है। And such too is the grandeur of the dooms we have imagine for the mighty dead. अब इसके साथ साथ एक ब्यूटीफुल थिंग ये भी है, द ग्रैंडियर मतलब बहुत ही भव्य, ऑफ द डूम्स, डूम्स मतलब डेथ, जो हम लोग डेथ देखे हैं, माइटी डेड मतलब जो महान व्यक्ति जो हमारे एंसेस्टर्स थे, जो फॉर द मैनकाइंड या फिर कोई नोबल कॉज के लिए या फिर कोई कंट्री के लिए अपना जान दे दी है, ठीक है, तो वो मौत को यहाँ पे ग्रैंडियर बोला गया है। उतना भव्य जो मौत है वो भी एक ब्यूटीफुल थिंग है, ठीक है। All lovely tales that we have heard और रेड, और उनके इन माइटी डेड से रिलेटेड, हमारे हीरोज से रिलेटेड हमने जो भी कहानियाँ पढ़ी है या फिर सुनी है, वो सब कहानियाँ भी क्या है, अ थिंग ऑफ ब्यूटी है, ठीक है। An endless fountain of immortal drink pouring on to us from the heaven's brink. तो यहाँ पे बोला जा रहा है इसी तरीके से और कई सारे यहाँ पे थिंग्स ऑफ ब्यूटी है, daffodils, rills, mid forest brake, dooms, lovely tales, इन सब के अलावा कई सारे थिंग्स ऑफ ब्यूटी है। तो यहाँ पे बोला गया एंडलेस फाउंटेन, कई सारे मतलब अनंत थिंग्स ऑफ ब्यूटी जो है of immortal drink. Immortal drink मतलब ये सब थिंग्स ऑफ ब्यूटी को इमॉर्टल ड्रिंक कहा गया है, क्योंकि अगर मानो इसे हम देख लेते हैं, इसका मीनिंग समझ लेते हैं, तो मानो हम अमर हो जाएं, ठीक है, इसे पीने के बाद। तो यहाँ पे बोला गया है इसी तरीके से एंडलेस झरना झर रहा है ऊपर से इन खूबसूरत चीज़ों का जो हमारे ऊपर गिर रहा है स्वर्ग के किनारे से, ठीक है। तो ये यहाँ पे बोल के यहाँ पे एंड किया गया है। तो ये हो गया पूरा पोएम। उम्मीद करते हैं आपको समझ में आया होगा। कुछ डाउट अगर रह भी गया होगा तो अभी थोड़ी देर में क्लियर हो जाएगा, ठीक है, जब हम लोग क्वेश्चन आंसर्स देखेंगे तो। चलिए, लेकिन उससे पहले हम लोग यहाँ पे कुछ poetic devices को स्टडी कर लेते हैं। तो लिटरेरी डिवाइसेस या फिर poetic devices सबसे पहला हमें यहाँ पे देखने को मिलता है अ बोअर क्वाइट में।
यहाँ पे बोअर क्वाइट किसको रेफर कर रहा है? अ थिंग ऑफ ब्यूटी को। यहाँ पे ब्यूटीफुल थिंग को कंपेयर कर दिया गया है बोअर क्वाइट से, और कंपैरिजन के लिए एज या फिर लाइक या फिर देन जैसा वर्ड को यूज़ नहीं किया गया है। तो इसका मतलब यहाँ पे जो poetic device है वो क्या है आप समझ गए होंगे, मेटाफर है, ठीक है। चलिए उसके बाद यहाँ पे देखिए sleep full of sweet, S sound repeat हो रहा है वो भी एट द बिगिनिंग, यहाँ पे poetic device हो जाएगा एलिटरेशन, समझे। आगे बढ़ते हैं, ये देखिए आर वी रीडिंग, यहाँ पे सेंटेंस का सही स्ट्रक्चर क्या होना चाहिए था, वी आर रीडिंग, ठीक है। तो पोएट लोग ऐसा आगे पीछे कर देते हैं, तो यहाँ पे भी एक poetic device बोला जाता है, इसको बोलते हैं इन्वर्जन, ठीक है, समझे। आगे बढ़ते हैं, ये देखिए फिर wreathing a flowery band to bind, यहाँ पे देखिए band to bind, B word sound repeat हो रहा है एट द बिगिनिंग, तो यहाँ पे भी poetic device एलिट्रेशन हो गया। इसके साथ साथ यहाँ पे अ फ्लावरी बैंड जिसको बोला गया है, फ्लावरी बैंड किसको बोला गया है, हर सुबह हम क्या बन खोजते हैं, एक ब्यूटीफुल थिंग खोजते हैं ताकि इस अर्थ में जिंदा रहने का मोटिवेशन मिल पाए। तो यहाँ पे फ्लावरी बैंड को इनडायरेक्टली क्या बोला गया है, ब्यूटीफुल थिंग, तो यहाँ पे भी poetic device हो जाएगा मेटाफर, क्योंकि एज लाइक जैसा नहीं यूज वर्ड यूज है यहाँ पे, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, ये रहा, ये दो लाइन देखिए ऑफ वर्ड से स्टार्ट हो रहा है। जब भी दो लाइन सेम लेटर से स्टार्ट हो, सेम वर्ड से स्टार्ट हो, तो वहाँ पे poetic device होता है एनाफोरा, ठीक है, इसको याद रखिएगा। फिर नोबल नेचर में तो आप समझ ही गए होंगे कौन सा है poetic device, बताइए कौन सा होगा, एलिटरेशन, ठीक है। फिर सम शेप समझ गए होंगे, एलिटरेशन। यहाँ पे देखिए sprouting a shady, S sound repeat हो रहा है एट द बिगिनिंग, एलिटरेशन। अब देखिए यहाँ पे यंग एंड ओल्ड, जो ट्रीज है वो यंग एंड ओल्ड, यहाँ पे दो ऑपोजिट फ्रेजेस का यूज़ किया गया है, तो यहाँ पे जो poetic device है वो हो जाएगा एंटीथेसिस, ठीक है। ऐसा एक मिलता जुलता होता है ऑक्सीमोरोन। ऑक्सीमोरोन में क्या होता है, दो ऑपोजिट वर्ड को यूज़ करते हैं साथ में, जैसे कि डेफनिंग साइलेंस, यहाँ पे हो जाएगा ऑक्सीमोरोन। फिलहाल यहाँ पे क्या है, एंटीथेसिस है। फिर और देखिए यहाँ पे जो ट्रीज है वो देती है अ शेडी बून, तो यहाँ पे पोएट हमारे मन में एक इमेज क्रिएट कर रहे हैं, छाया भरा इमेज, ठीक है। तो यहाँ पे जो poetic device होगा वो होगा इमेजरी, ये याद रखिएगा। इस पोएट में बहुत सारा इमेजरी यूज़ हुआ है, तो एक हमें यहाँ देखने को मिला। और आगे बढ़ते हैं, सिंपल शिप, बताइए क्या होगा यहाँ पे, एस साउंड रिपीट, एलिटरेशन, ठीक है। और देखिए इसके बाद होगा यहाँ पे ये रहा, with the green world they live in, green world देखिए अब यहाँ पे डैफोडिल्स के साथ साथ हमारे मन में एक इमेज क्रिएट किया गया है कि यह जो फूल है उसके आसपास काफ़ी ग्रीनरी है, तो एक इमेज क्रिएट किया गया है यहाँ पे भी, तो यहाँ पे भी poetic device हो जाएगा इमेजरी। फिर क्लियर रील्स, रील्स को क्लियर बोला गया है, यहाँ पे भी इमेज क्रिएट किया गया है हमारे मन में, तो यहाँ पे भी इमेजरी होगा। फिर यहाँ पे है कूलिंग कवर्ड, तो यहाँ पे एलिटरेशन सी सी रिपीट हो रहा है। फिर यहाँ पे देखिए फेयर मस्क रोज ब्लूम्स, तो यहाँ पे जो मस्क रोज है वो काफ़ी फेयर मतलब है, तो यहाँ पे भी poetic device होगा इमेजरी।
फिर ग्रैंडियर ऑफ द डूम्स, ये जो मौतें हैं ये काफ़ी भव्य है, तो यहाँ पे भी poetic device होगा इमेजरी। इसके बाद यहाँ पे देखिए माइटी डेड, यहाँ पे दोनों ऑपोजिट वर्ड, एक बहुत मतलब काफ़ी पावरफुल और फिर यहाँ पे है मरा हुआ भी, ठीक है, दो ऑपोजिट वर्ड साथ में यूज़ हुआ है, तो यहाँ पे poetic device होगा ऑक्सीमोरॉन, समझे। लेकिन ऊपर में जो था एंटीथेसिस, यहाँ पे साथ में यूज़ नहीं हुआ था, एक बीच में वर्ड था एंड, इसलिए यहाँ पे एंटीथेसिस हो गया। फिर देखिए यहाँ पे हैव हर्ड, तो एच साउंड रिपीट है, तो ये हो गया एलिटरेशन। और यहाँ पे हमें देखने को मिल रहा है pouring on to us from the heavens brink, यहाँ पे भी एक इमेज क्रिएट किया गया है कि स्वर्ग से ऐसा फाउंटेन गिर रहा है, तो यहाँ पे poetic device होगा इमेजरी। इमेजरी बहुत सारा है यहाँ पे। और लास्ट हमारा poetic device है यहाँ पे इमॉर्टल ड्रिंक में। इमॉर्टल ड्रिंक का मतलब यहाँ पे किसको बोला गया है, ये सब खूबसूरत चीज़ों को इमॉर्टल ड्रिंक बोला गया है। तो कंपैरिजन है लेकिन एज लाइक वर्ड नहीं है, तो यहाँ पे हो जाएगा poetic device मेटाफर, समझे। तो ये कुछ हो गया यहाँ पे poetic devices. चलिए अब आते हैं क्वेश्चन आंसर्स पे। अब इस पोएम से कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स देख लेते हैं। सबसे पहला है read the extract given below and answer the questions that follow. A thing of beauty is a joy forever, its loveliness increases, it will never pass into nothingness, but will keep a bower quiet for us and a sleep full of sweet dreams and health and quiet breathing. तो ये स्टैंजा है और इसमें बोला गया है, name the poem and the poet, तो हमें पता है पोएम का नाम है a thing of beauty, poet है John Keats. Number two, how does a thing of beauty remain a joy forever, एक खूबसूरत चीज़ हमेशा के लिए खुशी का सोर्स कैसे है। तो देखिए a thing of beauty will never pass into nothingness, कभी यह ख़त्म नहीं होगा। Its beauty never fades away, rather it increases with the passing time, ख़त्म तो नहीं होगा बल्कि यह वक्त के साथ साथ इंक्रीज होगा ब्यूटी, ठीक है, इसलिए यह हमेशा एक सोर्स ऑफ जॉय रहेगा। Question number three, explain never pass into nothingness, ये कभी ख़त्म नहीं होगा को एक्सप्लेन करना है, तो ले देके मिलता जुलता आंसर होगा नंबर टू से। ये देखिए it means the beauty of a beautiful thing is eternal, ठीक है, हमेशा के लिए रहेगा। It will never become zero, rather it goes on increasing with the passing time. Question number four, how does the bower help us in our life, give two examples. Bower कैसे हेल्प करता है लाइफ में, दो एग्जाम्पल से समझाना है। तो बावर का आपको पता है बहुत सारा एडवांटेजेस था। सबसे पहले बावर का मीनिंग बता देते हैं। Bower means shady place under a tree, ठीक है, पेड़ का नीचे का छाया को बावर बोलते हैं। बावर प्रोवाइड्स, तीन चीज़ें यहाँ पे लिखा गया है। Number one, peaceful place to rest, जो एक ट्रबल्ड माइंड को रिलीफ प्रोवाइड करता है। Number B, a sleep full of sweet dreams, अच्छे अच्छे सपने देखने में हेल्प करता है और प्रमोट्स हेल्थ, ठीक है, ऐसे लिख देंगे। बावर का ये तीन एडवांटेजेस है। उसके अलावा which two qualities of beauty are mentioned here, beauty का दो क्वालिटी बताना है, तो दो क्वालिटी यही है कि ये कभी नेवर फेड्स अवे और दूसरा होगा इंक्रीज होता है with the passing time.
ठीक है। Question number 6, how does it give calm to a troubled mind? किसी भी टेंशन भरा माइंड को वो कैसे रिलैक्स या फिर रिलीफ प्रोवाइड करता है? तो क्वेश्चन नंबर 6 का आंसर ये रहा, it gives peace and tranquility, acts as a balm, soothing the nerves and relaxing the mind, it induces blissful sound sleep. ठीक है, माइंड को रिलैक्स करता है, साउंड स्लीप देता है, इससे एक ट्रबल माइंड को रिलीफ मिलता है। Question number 7, what does the word bower mean? तो बावर का मतलब क्या है? Shady place under the tree. इसका आंसर नीचे लिखा होगा। क्वेश्चन नंबर 8 पे आते हैं, how does beauty lead to a sleep full of sweet dreams? अब ब्यूटी हमें कैसे स्लीप देता है जो फुल ऑफ स्वीट ड्रीम्स हो? तो देखिए, a beautiful thing is like a shady place under the tree, it relaxes the mind and induces blissful sound sleep, sweet dreams and ensures good health and happiness. समझ में आ गया होगा आपको। और क्वेश्चन नंबर 9 जो है, इसमें राइमिंग स्कीम पूछा गया है एबव लाइंस का। तो राइमिंग स्कीम करने का तरीका क्या होता है, हम लोग लास्ट वर्ड देखते हैं हर लाइन का। फॉर एवर किसके साथ राइम कर रहा है? नेवर के साथ। तो इसको अगर हम ए देते हैं तो इसको भी ए दे देते हैं। कीप, स्लीप, दो अलग अलग साउंड है तो बी बी, ठीक है, मतलब ये दोनों अपने में राइम कर रहे हैं। ब्रीदिंग कोई साउंड नहीं है ऐसा तो इसको अलग लेटर से देते हैं सी। तो ए ए बी बी सी ये हो जाएगा राइमिंग स्कीम। तो वही यहाँ पे लिखा हुआ होगा, ये रहा ए ए बी बी सी। आते हैं क्वेश्चन नंबर 2 में, therefore on every morrow are we wreathing a flowery band to bind us to the earth in spite of despondence of the inhuman dearth of noble natures, of the gloomy days, of all the unhealthy and over darkened ways made for our searching. तो what is the flowery band that bind us to the earth? वो फूल की जो बैंड है वो कौन सा बैंड है? तो यहाँ पे फ्लावरी बैंड मतलब थिंग्स ऑफ ब्यूटी को बोला गया है। The poet says that everybody, it is the beauty which fills us with the spirit to live. कोई खूबसूरत चीज़ ही है जो हमें इस पृथ्वी पर जिंदा रहने के लिए मोटिवेट करती है। It is the beauty which builds the desire in us to live though there are sad moments and cruel people around us. समझे? Question number 2, what does the poet mean by spite of despondence? Despondence का मतलब क्या है? It means a lot of disappointment and sadness on the earth. What message is conveyed through this lines? तो मैसेज यही है कि it is only because of things of beauty that we are able to live on this earth. Otherwise there is so much grief on this earth that it would have become impossible without things of beauty. Impossible to live without things of beauty. ठीक है। Question number 4, list the things that cause suffering and pain. किन किन चीज़ों से हमें सफरिंग और पेन होता है? तो ये रहा despondence, lack of noble creatures, ठीक है, gloomy days, unhealthy and over darkened ways made for our searching. तो इसको ऐसे लिखेंगे, ये रहा।
On this earth man's life is full of depression and hopelessness, ठीक है, जो डेस्पोंडेंसी लिखा हुआ था उसको हमने डिप्रेशन और होपलेसनेस बोल के एक्सप्लेन कर दिया। There is lack of truly noble people, the shroud of disappointment is spread over human souls, humans are adopting evil ways to meet their selfish desire, ठीक है। तो ये सब है जो क्या करता है, सफरिंग और पेन देता है अर्थ पे। आगे मूव करते हैं, ये रहा question number 3, list the things of beauty mentioned in the poem. कौन से कौन से थिंग्स ऑफ ब्यूटी है, ये रहा बहुत सारे। नंबर 1 है सन, फिर मून, फिर shady trees both young and old, फिर है ब्यूटीफुल डैफोडिल फ्लावर्स, ठीक है, फिर स्ट्रीम्स ऑफ वाटर जिसको रील्स बोला गया था पोएम में, dense green bushes of forest ferns where fragrant musk roses grow, ठीक है, और tales of heroic man who sacrifice their life for their country और फॉर ह्यूमैनिटी। तो ये सब कुछ थिंग्स ऑफ ब्यूटी है जो पोएम में मेंशन किया गया है। The poet says that all these things are like a blessing bestowed on all of the creatures by earth. Question number 4, in hot season how do man and beast get comfort? इंसान हो या फिर जानवर हो, कैसे उसको कंफर्ट मिलता है? तो तीन चीज़ों से मिलता है। पहला तो बावा देता है, बावा में रिलैक्स करके कंफर्ट मिल जाएगा। इसके अलावा जो रील्स होते हैं वो लोग कूलिंग कवर्ट में एक बनाते हैं, वहाँ पे भी वॉक करके हमें रिलैक्स रिलीफ मिलेगा। और point number C, sit under the shade of young and old trees, ये भी जो शेड देते हैं वहाँ पे भी बैठ के रिलीफ मिलेगा हॉट सीजन से। Question number 5, and clear rills that for themselves a cooling covert make, against the hot season the mid forest break, rich with the sprinkling of fair musk rose blooms. तो what is the role of clear rills? Clear rills का रोल क्या है? तो हम समझ में आ गया कि ये लोग क्या बनाते हैं, कूलिंग कवर्ट बनाते हैं। ये रहा, to create a cooling covert, C O V E R T होगा यहाँ पे, ठीक है, कवर्ट लिखा हुआ है लेकिन टी ऐड कीजिएगा। That provide shelter to people, यही इसका काम है रील्स का, ये लोग कूलिंग कवर्ट बनाते हैं। Number B, how has the mid forest break become rich? जो मिड फॉरेस्ट का जो स्पेस है वो क्या चीज़ से रिच है? तो the musk roses blooming in the forest make the mid forest break rich with their fragrance. Question number C, name the figure of speech in cooling covert. तो कूलिंग कवर्ट सी सी है, तो आप समझ गए होंगे, एलिट्रेशन हो जाएगा यहाँ पे, poetic device. Question number 6 पे आते हैं, लास्ट क्वेश्चन और very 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 important. And such too is the grandeur of the dooms we have imagined for the mighty dead, all lovely tales that we have heard or read, an endless fountain of immoral drink pouring onto us from the heaven's brink. पूछा गया कि which two things of beauty are mention in this lines, तो कौन से दो थिंग्स ऑफ ब्यूटी है? तो देखिए, पहला तो थिंग ऑफ ब्यूटी कौन सा हो गया, माइटी डेड, या फिर वो मौत है जो आ, हमारे एंसेस्टर्स ने दी है, ये एक थिंग ऑफ ब्यूटी है। और दूसरा जो उनसे जुड़ी कहानियाँ हैं, जो हमने पढ़ी है, सुनी है या फिर पढ़ी है, वो कहानियाँ भी थिंग्स ऑफ ब्यूटी है। तो यही दो थिंग्स ऑफ ब्यूटी यहाँ पे मेंशन किया गया है। तो ये रहा, पहला तो हो गया our ancestors who gave up their lives for mankind, और दूसरा हो जाएगा all lovely tales that we have heard और read. Question number B, why are the lovely tales called an endless fountain. Lovely tales या फिर और भी थी जो थिंग्स ऑफ ब्यूटी है उनको एंडलेस फाउंटेन क्यों कहा गया है? तो देखिए, the lovely tales have been called endless fountain as there is no end to tales of heroism and these inspire us life long. इस अंत नहीं है, कितनी सारी कहानियाँ हैं हमारे पास, ठीक है, तो इसलिए इन्हें एंडलेस कहा गया है। Also with their brave deeds our ancestors have become immortal and the stories will be passed from generations to generations. अपने बहादुर भरे काम से हमारे जो एंसेस्टर्स हैं वो अमर हो चुके हैं और उनके स्टोरीज जो है आने वाले जनरेशन पे जनरेशन से पास होता रहेगा। Question number C, where is the fountain situated? तो ये कहाँ सिचुएटेड है? At the brink of the heaven. Question number D, explain grandeur of the dooms. ये सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ग्रैंडियर ऑफ द डूम्स आपसे एग्जाम में पूछेंगे या फिर आपको दूसरा वर्ड देंगे माइटी डेड, ठीक है, ये दोनों के ऊपर क्वेश्चन आता ही है और दोनों का आंसर सेम है। देखिए ये रहा, the grandeur of the dooms refers to the greatness and immortality that our heroes have attained even out of their death. हमारे हीरोज या फिर एंसेस्टर्स मर के भी जो ग्रेटनेस अटेंड किए हैं उन्हीं को ग्रैंडियर ऑफ द डूम्स कहा गया है। We come to know about them by reading और hearing various tales which speak of their innumerable sacrifices. They are a source of motivation for all who go through them. Easy है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन नंबर डी, इसको तैयार करना है। Question number E, the rhyming scheme of the above extract is. तो राइमिंग स्कीम इसका पता करना है तो करते हैं। डेड, डेड साउंड के लिए अगर हम ए देते हैं तो रेड मिल रहा है तो यहाँ पे भी ए देना होगा। ड्रिंक अलग साउंड है तो इसको दूसरा लेटर देते हैं बी, ब्रिंक, ये भी हो जाएगा बी, ड्रिंक ब्रिंक राइम कर रहा है बस, तो ए ए बी बी हो जाएगा यहाँ पे। आ, ये रहा ए ए बी बी। और क्वेश्चन नंबर एफ में पूछा गया है the literary device used in the last two lines. Last two line में कौन सा लिटरेरी डिवाइस है? ये रहा, an endless fountain of immortal drink pouring on to us from heaven, heaven's brink. तो यहाँ पे एक इमेज क्रिएट किया गया तो यहाँ पे इमेजरी हो जाएगा। और अगर सिर्फ इमॉर्टल ड्रिंक से पूछा जाता तो हमें पता है इमॉर्टल ड्रिंक किसको रेफर कर रहा है, थिंग्स ऑफ ब्यूटी को, तो यहाँ पे मेटाफर होता, ठीक है। तो फिलहाल हमने यहाँ पे इमेजरी लिख दिया है, तो ये रहा इमेजरी, ठीक है। तो यही बस छः क्वेश्चन है जो आपको तैयार करने हैं और इन सभी क्वेश्चंस का जो पीडीएफ है डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, आप वहाँ पर जाकर इसको डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। चलिए फिर एंड करते हैं आज के वीडियो को। उम्मीद करते हैं आपको ये पूरा पोएम समझ में आया होगा और वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को जरूर एक लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए फिर एंड करते हैं, मिलते हैं दूसरे वीडियो में बहुत जल्द। तब तक के लिए good bye and take care.